हेलो फ्रेंट्स सत्रंगी निटिंग पर आप सभी लोगं का बहुत बहुत स्वागत है आज मैं आपको ये बेबी फ्रॉब बनाना बता रही हूँ देखे बेबी फ्रॉब के और भी वीडियोज मेरी चैनल पर हैं जिनके लिंक में आपको डिश्किप्शन बॉक्स में दे दूँगे आज मैं आपको ये बताऊंगे कि इस फ्रॉब को कैसे बनाया जाएगा इसको यहां तक कैसे बनाया जाएगा ये मैंने अलग वीडियो में बताया है और उसका link भी मैं आपको description box में दे दूँगी यहां से आगे इसको कैसी बनाना है यह मैं आपको आज बताऊंगे देखे इस frog में हम sleeves भी बना सकते हैं तो baby top नाम का जो वीडियो है उसमें मैंने sleeves बनाना बताया है उसका link भी मैं आपको description box में दे दूँगे तो चलिए देखते हैं इसको कैसे बनाया जायागा थ्रॉक बनाने के लिए देखे फ्रेंड्स यह यहां तक बुनने के बाद यहां तक बुनने के बाद यह छह सलाई मैंने वाइट कलर से सीधी-सीधी बुनी है इधर यह बटन पट्टी के फंदे और यह बटन पट्टी के फंदे यह उल्टे-उल्टे बुने हैं और बागी के यह सारे फंदे वाइट कलर से सीधे-सीधे बुने हैं सीधी सलाई पर भी और उल्टी सलाई पर भी दोनों साइड से ये फंदे इतने सीधे सीधे बुने हैं और ये बटन पटी की फंदे उल्टे बुने गए हैं इस तरह से मैंने ये 6 सलाई बुल लिया है सीधी सलाई से बुलना शुरू किया एक सीधी सलाई फिर उल्टी फिर सीधी फिर उल्टी फिर सीधी और फिर उल्टी इस तरह से ये छे सलाईया बना ले अब हमें क्या करना है कि अब हमें ये फंदे अलग अलग करने हैं जो स्लीप्स के फंदे हैं वो हम बंद कर देंगे और दोनों पार्ट के फंदे अलग अल रहेंगे आगे साइड में और तीछे के पार्ट के अलग रहेंगे तो देखिए बटन पट्टी के फंदे मिलाकर आगे के हमारे एक पार्ट के जो फंदे हैं वो थर्टी हैं तो यह हमारे बटन पट्टी के फंदे तीन चार पांच अब देखिए यह फंदे हम वाइट कलर से ही बुनेंगे और सीधे सीधे बुनेंगे जैसे हम बुन रहे हैं अभी जैसे हम नेधर बुना है वैसे ही देखिए पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यार, बार, तेर, चोदर, पंदर, सोल है, सत्र, अठार, उननीस, बीस, इकीस, बाइस, तेर, चोबिस, पच्चिस, पच्चिस फंदे वाइट और पांच फंदे यह हमारी तीस फंदे हो गए आगे केक पार्ट के अब यहां से यह जो 40 फंदे हैं स्लीप्स के वो हम बंद करेंगे देखिए दो फंदे बुनने हैं इसको इसकी उपर से गिरा देना है यह हमारा एक फंदा बंद हुआ दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस जैसे यह 10 फंदे बंद किये हैं वैसे ही हम यहां पर यह 40 फंदे बंद कर लेंगे यानि 30 फंदे हम और बंद करेंगे दस यह हो गए और 30 फंदे हमें और बंद कर लेने हैं अब देखिए फ्रेंट्स ये 40 फंदे मैंने बंद कर लिए अब ये हमारा पीछे का पार्ट है तो यहां से देखिए ये फंदे हम दूसरी से लाई में कर लेंगे तो यहां से हम 50 फंदे बुल लेंगे 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ये 10 फंदे जैसे बुले हैं बैसे ही हम 40 फंदे और बुल लेंगे देखिए फ्रेंट्स मैं आपको एक बार फिर से बता देती हूं ये 30 फंदे हमारे आगे के एक पार्ट के हैं इसमें 5 फंदे ये पिंग हैं और 25 फंदे ये वाइट हैं पिंग फंदे हम उल्टे बुनेंगे ये फंदे हम सीधे बुनेंगे ये टोटल 30 फंदे हमारे आगे के एक पार्ट के होवे ये एक आस्तीन के फंदे हैं ये 40 फंदे ये हम बंद कर देंगे यह हमारी एक स्लीब के फंदे हैं और उसके बाद यह 50 फंदे हमारे पीछे के पार्ट के हैं यह भी हम सीधे बुल लेंगे अब देखिए यह हमारी दूसरी यास्तिंग के 40 फंदे यहां पार हैं इन्हें हमें फिर से बंद कर देना है दो फंदे सीधे बुने इसको इसके उपर से गरा दिया एक फंदा बंद हुआ यह दूसरा तीन चार पांच छेग सात अब देखिए जैसे अभी यह सात फंदे बंद किये ऐसे ही हम 40 फंदे यहां पर बंद कर लेंगे उसके बाद 25 फंदे यह हम सीधे बुनेंगे हमारे आगे के दूसरे पार्ट की फंदे यह 25 यह और 5 फंदे यह बटन पड़ती के यह 30 फंदे हम अब बुनेंगे उसके बाद यह 40 फंदे बंद करने के बाद वाइट फंदे में सीधे बुलने हैं और पिंक फंदे उल्टे बुलने हैं अब देखिए फ्रेंट्स ये इतना बन गया अब हमें इसको दो पार्ट में बनाना है आगे का पार्ट हम अलग बनाएंगे और पीछे का पार्ट ये अलग बनाएंगे तो देखे आगे का पार्ट कैसे बनाएंगे इसको हम यहां से बुन्ना शुरू करेंगे तो यह जो सलाई है यह देखे यहां पर हमारी ऐसी है तो इसका जो यह वाला पॉइंट है इसको हम इधार लाएंगे तो इसके लिए हम यह सारे पंदे ऐसे ले लेते हैं दूसरी चलाई में अब देखे फ्रेंट्स यह हमारा ऐसे बन गया है यह हमारे आगे के दोनों पार्ट्स हैं और यह बटन पटे के फंदे हैं अब हम इसको यहां से बनाना शुरू करेंगे पिंक कलर से आगे हमें इसको पिंक कलर से बनाना है देखे अगर आपको फ्रॉक का गेर जादा रखना है तो आप हर दूसरे फंदे पर एक फंदा बढ़ाईए और अगर आपको फ्रॉक का गेर थोड़ा सा कम रखना है तो आ अब हर तीसरे फंदे पर एक फंदा बढ़ाईए अब देखें फंदे कैसे बढ़ाने हैं पहले हम दो फंदे सीध्य बुनेंगे अब इस फंदे को हमें दो बार बुल लेना है एक बार आगे से और एक बार पीछे से देखिया अब एक बार पीछे से बुना तो यह हमारा एक फंदा बढ़ गया फिर से दो फंदे बुन लिए अब इस फंदे को हम एक बार आगे से बुनेंगे और एक बार पीछे से बुनेंगे फिर से दो फंदे सीधे बुनेंगे इस फंदे को एक बार आगे से बुनेंगे और एक बार पीछे से बुनेंगे दो फंदे सीधे बुने, इस फंदे को एक बार आगे से बुना और एक बार पीछे से बुना दो फंदे सीधे, यहाँ पर हमने ये एक फंदा बढ़ा लिया फिर से दो फंदे सीधे, यहाँ पर ये एक फंदा बढ़ा लिया अब देखिए यहाँ पर क्या करना है, ये एक फंदा हम सीधा बुनेंगे और इन फंदों को हमें ऐसी रखना है, देखिए अब पीछे की सलाई से ये बटन पट्टी के फंदे हैं, अब पीछे की सलाई से एक फंदा हम आगे वाली सलाई पर लाएंगे अभ यहाँ पर देखिए हमने, यहाँ पर एक फंदा बढ़ाया था, यह एक फंदा सीधा बुना, अब यह दोनों फंदे हम एक साथ लेंगे, और दो का एक बुल लेंगे, फिर से एक फंदा पीछे की सलाई से आगे वाली सलाई पर लाए अब देखिये, यहाँ पर भी हमें ये दो फंदे एक साथ लेने हैं और एक फंदा बढ़ाना वे है दो का एक बुन लिया, एक बार आगे से और फिर एक बार पीछे से तो यहां पर हमारा फिर से एक फंदा बढ़ गया दो फंदे सीधे बुने फिर एक फंदा बढ़ा लिया अब फिर से पीछे सलाई से एक फंदा आगे वाली सलाई पर लाएंगे और यह दो का एक बुल लेंगे जो हमारा बढ़ाने का तरीका था वो वही है देखिए दो फंदे हमारे फिर से ये दो काएक हुआ ये फिर से हमारे दो फंदे सीधे हो गए और यहाँ पर ये तीसरा फंदा जब हम दो काएक करेंगे तो इसमें हम एक फंदा बढ़ाएंगे भी कैसे देखे फिर से एक बार दो फंदे एक साथ लेकर एक बार आगे से बुन लिए और फिर से दोनों फंदे एक साथ लेकर पीछे से बुन लिए अब फिर से देखे दो फंदे सीधे बुनेंगे और यहाँ पर हम फिर से एक फंदा बढ़ानेंगे फिर से दो फंदे सीध्य बुने, इस फंदे को एक बार आगे से बुना, एक बार पीछे से बुना, तो एक फंदा बढ़ गया, इसी तरह से हर तीसरे फंदे पर एक एक फंदा बढ़ाते हुए हमें पूरी सलाई कम्प्लेट कर लेनी है, अब देखिए, यह हमारे पूरी सलाई कम्प्लेट हुए, अब उल्टी सलाई हम पूरी उल्टी बुल लेंगे, यह उल्टी सलाई हम पूरी उल्टी बुल लेंगे, ना कोई फंदा बढ़ाना है, ना कुछ करना है, ना घटाना है, अब देखिए फ्रेंड्स यह हमारा इस तरह से बने गया पहले हम यहां पर दो पार्ट बना रहे थे अब हम यह एक ही पार्ट में आगे बनाएंगे यहां पर यह हमारा जूड़ गया है देखिए इस तरह से तो अब आगे हमें यह एक पार्ट में ही बनाना है पिंक कलर से ही हम इसको आगे बनाएंगे यहां से हम अपना डिजाइन स्टार्ट करेंगे तो देखें, डिजाइन बनाने के लिए हम 4 फंदे उल्टे, 1 फंदा सीधा, 4 फंदे उल्टे, 1 फंदा उल्टा, फिर 4 फंदे उल्टे, 1 फंदा उल्टा, फिर 4 फंदे उल्टे, 1 फंदा उल्टा, इस तरह से हमें ये डिजाइन आगे बनाना है, लेकिन सीधा फंदा हम पहले 4 फंदे उल्टे बुंदाइगे 1-2-3-4 यह 4 फंदे उल्टे 4 फंदे बुन लिए धागा पीछे साइड ले जाएंगे आप देखे यहां से हमें सलाई डाल ढ़ें है नीचे से इसको नहीं बुना है नीचे चार फंदे उल्टे दो तीन चार अब एक फंदा उल्टा उल्टा फंदा हम ऐसे ही बुल लेंगे जैसे नॉर्मल बुनते हैं अब चार फंदे उल्टे एक दो तीन चार और एक फंदा सीधा पीछे साइड ले जाएंगे धागे को और यह जो सीधा फंदा है इसको हम यहां स से सलाई डालकर नीचे से सीधा बुल लेंगे अब चार फंदे उल्टे एक फंदा उल्टा बुनेंगे फिर चार फंदे उल्टे एक फंदा सीधा बुनेंगे फिर चार फंदे उल्टे एक फंदा उल्टा, चार फंदे उल्टे, एक फंदा सीधा, फिर से चार फंदे उल्टे, एक फंदा उल्टा, अब चार फंदे उल्टे, एक फंदा सीधा, पूरी सलाई हमें ऐसे ही बुल लेनी है, चार फंदे उल्टे, और एक फंदा सीधा, दो, तीन, चार, चार फंदे उल्टे, एक फंदा सीधा, फिर चार फंदे उल्टे, एक फंदा उल्टा, चार फंदे उल्टे, अब फिर से यह हमारा एक फंदा सीधा, चार फंदे उल्टे, दो, तीन, चार, एक फंदा उल्टा, और ये जो लास्ट में हमारे तीन फंदे बचेंगे, ये हम उल्टे बुल लेंगे, या अगर आप चाहें, तो आप एक फंदा यहाँ पर बढ़ा भी सकती हैं, नहीं तो ये लास्ट फंदे हम उल्टे ही बुल ले हैं तो कोई बात नहीं अब देखिए दूसरी से लाई यहां पर आपको ध्याना रखनां कि यहां पर आपने तीन फंदे इल्टेश भुनेंगे तो शूर्यू में हम रखने वह गुंते niet है यह चार फंदे के बाद तो इसको हम सीधा बुनेंगे धागा पीछे साइड ले जाएंगे और देखे यहां से नीचे से सलाई डालकर इस फंदे को हम सीधा बुनेंगे धागा अपनी साइड चार फंदे उल्टे और ये फंदा वो है जो हमने सीधी सलाई पर सीधा बुना था इसको हम उल्टा बुनेंगे फिर से चार फंदे उल्टे अब ये सीधा फंदा देखिए सीधा दिखाय दिखाई दे रहा है ये वह वाला फंदा है जो हमने उल्टा बुना है सिधी सलाई पर इसको हम सीधा बुनेंगे देखिए यहां से नीचे से सलाई डालनी है और सीधा बुल लेना है चार फंदे उल्टे यह फंदा उल्टा बहुत आसान डिजाइन है यह फंदा सीधा थोड़ा सा जब बन जाएगा तो आपको अच्छे से समझ में आने लगेगा अब देखिए यह फंदा जो हमने इधर से सीधा बुना था इसको हम नीचे से सलाई डाल कर सौरी इसको हम उल्टा बुन लेंगे अब चार फंदे उल्टे यह फंदा हम नीचे से सलाई डाल कर सीधा बुनेंगे अब चार फंदे उल्टे यह फंदा उल्टा दिखरा देखिए इसको उल्टा ही बुनेंगे यह सीधी सलाई पर हमने सीधा बुना था अब चार फंदे उल्टे ये पंदा नीचे से सलाई डाल कर सीधा बुनेंगे पूरी सलाई हमें ऐसे ही बुन लेनी है देखेए फ्रेंड्स अगर आपने भी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरी चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे मेरे नई आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे हैं चार यह हमारी चार फंदे हो गए अब इस फंदे को हम नीचे से सीधा बुनेंगे चार फंदे उल्टे अब देखे अभी जैसे मैंने यह दो सलाई बुनी है ऐसे ही आपको आगे इसको बनाते जाना है बहुत ही आसान डेजाइन है देखे चार फंदे उल्टे एक फंदा सीधा चार फंदे उल्टे एक फंदा उल्टा फिर चार फंदे उल्टे एक फंदा उल्टा इसी तरह से पूरी सीधी सलाई बुनेंगे और उल्टी सलाई में देखे क्या करना है कि जो फंदा हमने सीधी सलाई में सीधा बुना है वो तो हम उल्टी सलाई में उल्टा बुनेंगे और जो फंदा हमने सीधी सलाई में उल्टा बुना है उसको हम सीधा बुनेंगे नीचे से वस इसी तरह से हमें इसको आगे बनाना है अब देखिए फ्रेंड्स यह मैंने इतना बना लिया यहां से लेकर के जहां से मैंने यह पिंक वूल स्टार्ट की है यहां से लेकर के और यहां तक यह करीब 6 इंच है लंबाई आप थोड़ी सी कम जाधा भी रख सकती है एक दो इंच आप अगर जाधा बनाना चाहें तो आप जाधा भी बना सकती है यहां पर देखिए यह छे सलाई मैंने वाइट कलर से बुनी हैं अगर आप चाहें तो वाइट कलर लगा सकती हैं अगर आप चाहें तो पिंक कलर से ही पूरा बुल सकते हैं अगर आप वाइट कलर लगाएं तो आप ध्यान रखें रॉम साइट से वाइट कलर आप लगाईएं मैं एक वार आपको फिर से बता देती हूं यह यहां से ले करके जहां से पिंक कूल स्टार्ट की है और यहां तक यह करीब 6 इंच है लेंध आप अपने हिसाब से थोड़ी बहुत जादा भी रख सकते हैं कम जादा आप कर लेजिए एक आधिंच अब हमें यह सारे फंदे बंद कर देने हैं फंदे बंद करने के लिए देखिए पहले हम दो फंदे सीधे बुनेंगे अब इस फंदे को इसके उपर से गिरा देंगे फिर एक फंदा सीधा बुना इसको इसके उपर से गिरा दिया अब देखिए यह फंदा सीधा बुना इसको इसके उपर से गिरा दिया फिर से एक फंदा सीधा बुना इस फंदे को इसके उपर से गिरा दिया इसी तरह से हमें यह सारे फंदे बंद कर लेने हैं देखिए फ्रेंट्स फंदे बंद करते समय आप ध्यान रखिए कि फंदे बहुत ज़्यादा टाइट बंद नहीं करने हैं और ना बहुत ज़्यादा लूज हलकी हाथ से आप फंदे बंद करिए अब देखिए फ्रेंट्स यह हमारा आगी का पार्ट बन करके तयार हो गया अब इसी तरह से हमें पीछे का पार्ट भी बना लेना है उसके बाद यहां से ले करके और यहां तक और इधर यहां से यहां तक दोनों साइड आपको सिलाई कर लेनी है तो आपकी जो फ्रॉक है व कमेंट करके पूछ सकते हैं मेरा वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके बताएए थेंक्यू फ्रेंड्स पर वाचिंग माई चैनल